एक उत्तल लेंस है और उत्तल लेंस की वक्रता त्रिज्याएँ 20 सेंटीमीटर है। ऐसे उत्तल लेंस है, इस उत्तल लेंस की दो वक्रता त्रिज्या होगी, दोनों की 20 सेंटीमीटर है। आर वन इक्वल टू बीस सेंटीमीटर और are to equal to होगा माइनस बीस सेंटीमीटर। इधर होगा आर वन और इधर होगा are to. और कह रहा है कि जो लेंस बना है उस लेंस का अपवर्तनांक यानी कांच का अपवर्तनांक एन बराबर थ्री बाई टू है। तो कह रहा है नंबर एक, बताइए इसकी फोकस दूरी कितनी होगी। और नंबर दो, यदि लेंस को ऐसे ए बी के अनुदिश ऐसे काट दिया जाए, ए बी ऐसे काट दिया जाए दो पार्ट में, तो इस तरह के दो लेंस बनेंगे, ऐसे समतल उत्तल लेंस ऐसे काटेंगे तो, तो कह रहा है ए बी के अनुदिश काट दिया जाए तब इसकी फोकस दूरी क्या होगी। ए बी के अनुदिश काट देने पर लेंस की फोकस दूरी कितनी होगी। और नंबर तीन कह रहा है यदि इसी लेंस को ऐसे सी डी के अनुदिश काट दें, ऐसे सी डी ऐसे काट दें तो इस तरह के लेंस बनेंगे, ऐसे दो लेंस बनेंगे। तो कह रहा है सी डी के अनुदिश काट देने पर लेंस की फोकस, फोकस दूरी क्या होगी। तो देखते हैं। नंबर एक, नंबर एक, लेंस की फोकस दूरी, फोकस दूरी formula one by F equal to N minus one, one upon R one minus one upon R two. Value put करेंगे तो एन के जगह पर three by two minus one, one upon R one, R one की जगह पर देखिए क्या लिखेंगे ट्वेंटी और minus one by minus twenty, one by F equal to three minus two by two और यहाँ हो जाएगा one by twenty plus one by twenty, one by F equal to one by two और one by twenty, one by twenty, two by twenty, two से two cancel, one by twenty, तो एफ इक्वल टू आ गया ट्वेंटी सेंटीमीटर। तो उत्तल लेंस की फोकस दूरी तो आ गई बीस सेंटीमीटर। अब कह रहा है ए बी के अनुदिश काट देने पर नंबर दो, लेंस ऐसे है, और ए बी के अनुदिश ऐसे काट देने पर ये लेंस की आकृति ऐसे बनेगी। अब कह रहा है बताइए इस लेंस की फोकस दूरी कितनी होगी। तो देखते हैं लेंस की फोकस दूरी। जब ऐसे काट देंगे तो एक समतल बनेगा और एक उत्तल बनेगा। तो पहले पृष्ठ की वक्रता त्रिज्या आर वन बराबर इन्फिनिटी और इसकी वक्रता त्रिज्या are to बराबर माइनस ट्वेंटी सेंटीमीटर इस लेंस के लिए। अगर इसकी बात किया जाए तो पहला जो पृष्ठ है इसकी वक्रता त्रिज्या आर वन बराबर बीस सेंटीमीटर और are to बराबर हो जाएगा इन्फिनिटी। दोनों में से कोई रख सकते हैं, फार्मूला तो यही रहेगा। लेंस की फोकस दूरी नंबर दो के लिए one by F equal to N minus one, one upon R one minus one upon R two. तो यह हो जाएगा one by F equal to three by two minus one और वन बाई आर वन के जगह पर, आर वन के जगह पर infinity minus one by R two के जगह पर माइनस ट्वेंटी। या इसको लिख सकते हैं one by F equal to three by two minus one का मान वैल्यू वन बाई टू और यह हो जाएगा zero plus one by twenty equal to one by forty. तो लेंस की फोकस दूरी आ गई चालीस सेंटीमीटर। और एक चीज़ यहीं पर नोट कर लेंगे आप हमेशा के लिए, अगर कोई लेंस है, चाहे यह उत्तल लेंस हो या चाहे अवतल लेंस हो, अगर इसकी फोकस दूरी एफ है, इसकी भी फोकस दूरी एफ है और बिल्कुल सेंटर से ऐसे काट दिया जाए, ऐसे काट दिया जाए तो प्रत्येक लेंस की फोकस दूरी डबल हो जाती है, टू एफ हो जाती है। देखिए जब संयुक्त लेंस था तो उसकी फोकस दूरी 20 सेंटीमीटर, 20 से काट दिया गया तो फोकस दूरी कितनी आ गई, 40 सेंटीमीटर। इसको आपको याद रखना है। अगर मान लीजिए ऐसे लेंस है, ऐसे समझिए ऐसे लेंस है, अगर तीन पार्ट में इसको काट दें ऐसे बराबर बराबर पार्ट में, ऐसे लेंस है, इसको तीन पार्ट में काटा ऐसे तीन पार्ट में, एक दो तीन, तो तीनों पार्ट की एक एक पार्ट की फोकस दूरी जय पार्ट में काटेंगे उतनी गुनी हो जाती है, यानी यह हो जाएगी थ्री एफ। चार पार्ट में काटेंगे तो चारों प्रत्येक पार्ट की फोकस दूरी कितनी हो जाएगी, फोर एफ, चाहे वो उत्तल लेंस हो और चाहे वो अवतल लेंस हो, इसको याद कर लीजिए। अब देखते हैं नंबर तीन, अगर लेंस को ऐसे काटें, सीडी के अनुदिश काट दें इस तरह से, तब उसकी फोकस दूरी क्या होगी उसको देख लेते हैं। नंबर तीन, अगर हम सीडी के अनुदिश काट दें ऐसे इस तरह से, तो लेंस की आकृति ऐसे बनेगी।
ऐसी बनेगी। तो अब देखिए यहाँ पर सीडी के अनुदिश काटेंगे तो प्रत्येक लेंस की दोनों की वक्रता त्रिज्या में तो कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, केवल अंतर क्या होगा, यहाँ पर, यहाँ पर जब लेंस था पूरा पूरा तो प्रकाश की किरण जो है इस पूरे लेंस पे आ रही थी, इसकी लाइट की तीव्रता जो है इतनी थी। और जब आधे पे काटेंगे तो लेंस की तीव्रता क्या होगी, लेंस पर पड़ने वाले प्रकाश की तीव्रता क्या होगी, घट जाएगी। अब प्रकाश की तीव्रता जब घटेगी तो इसके द्वारा जो प्रतिबिंब बनता है उसकी तीव्रता घट जाएगी, लेंस के फोकस दूरी पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो लिख देंगे नंबर तीन में, सीडी के अनुदिश काटने पर लेंस की फोकस दूरी पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। इतना ही नहीं, अगर ये लेंस है, ऐसे लेंस है, उत्तल लेंस हो या चाहे अवतल लेंस हो, ये भी जान लीजिए, इसको छोटे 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 कई टुकड़ों में काट दें, ऐसे ऐसे है, कितना ही टुकड़ों में काट दें, प्रत्येक टुकड़े की फोकस दूरी वही होगी जो लेंस की फोकस दूरी होगी। लेंस की फोकस दूरी पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, लेंस से बनने वाले प्रतिबिंब की तीव्रता पर प्रभाव पड़ता है। तीव्रता का मतलब पहले प्रतिबिंब बहुत चमकीला बन रहा होगा और इसे काट देंगे तो च-, उतना चमकीला नहीं बनेगा, बल्कि उससे जो है कुछ जो है ब्लर्ड हो जाएगा, या कह सकते हैं उससे तीव्रता उसकी घट जाएगी और चटकदार नहीं बनेगा। तो लिख सकते हैं यहाँ पर सीडी के अनुदिश लेंस को काटने पर लेंस से बने प्रतिबिंब की तीव्रता घट जाती है, घट जाती है। कभी-कभी तो ये पूछता है कि एक लेंस है और इस लेंस से एक प्रतिबिंब बन रही है, ऐसे मान लीजिए यहाँ पर प्रतिबिंब बन रहा है और लेंस के जो परावर्तक तल है, अपवर्तक तल जिस पर प्रकाश आके पड़ रहा है, या अपवर्तक तल हो या चाहे दूसरा तल हो, दोनों में से कोई हो, ये दो इंसिडेंट सरफेस हो या चाहे जो है या रिफ्रैक्टेड सरफेस हो, दोनों में से कोई हो, अगर एक मक्खी आकर के एक सरफेस पर बैठ जाए तो मक्खी बैठेगी तो क्या प्रभाव पड़ेगा? जब ज-, जिस जगह पर, जिस एरिया पर मक्खी बैठेगी वहां से प्रकाश पास आउट नहीं होगा, तो उतना कम प्रकाश यहाँ पहुंचेगा। तो कहेंगे मक्खी बैठ जाएगी तो ले-, लेंस से बनने वाले प्रतिबिंब की तीव्रता क्या होगी, घट जाएगी। प्रतिबिंब उतना ही बड़ा बनेगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसकी तीव्रता क्या होगी, घट जाएगी। या पेंट कर दिया जाए या मक्खी बैठ जाए, जो भी हो अवरोध आ जाए तो उतना प्रकाश नहीं आएगा। इसको आप नोट कर लीजिए।
एक उत्तल लेंस की वक्रता त्रिज्याएं आर वन इक्वल टू पंद्रह सेंटीमीटर और दूसरे पृष्ठ की वक्रता त्रिज्या तीस सेंटीमीटर है, तो लिखेंगे माइनस तीस सेंटीमीटर। और लेंस का जो अपवर्तनांक है ए एन जी बराबर थ्री बाई टू है। तो इसमें क्वेश्चन पूछा है नंबर एक, अगर लेंस को एक द्रव में डुबो दिया जाए जिसका अपवर्तनांक 1.3 है, तब बताइए लेंस की फोकस दूरी लिक्विड में कितनी होगी। और नंबर दो कह रहा है यदि जो लिक्विड है उसका अपवर्तनांक 1.6 हो तब बताइए उसकी फोकस दूरी कितनी होगी। तो क्वेश्चन है, देखिए लेंस की दोनों वक्रता त्रिज्याएं दी हुई हैं और लेंस का अपवर्तनांक दिया हुआ है, लेंस के पदार्थ का अपवर्तनांक। कह रहा है लेंस को ऐसे द्रव में डुबोते हैं जिसका अपवर्तनांक 1.3 है, तो बताइए लेंस की फोकस दूरी कितनी होगी। अब अगर उसी लेंस को 1.6 अपवर्तनांक वाले द्रव में डुबो दें तब उसकी फोकस दूरी कितनी होगी। तो यहाँ पर लिख देते हैं नंबर एक, लेंस की वायु में फोकस दूरी वन अपान एफ, वायु का मतलब air, one upon F A is equal to formula N minus one, one upon R one minus one upon R two. तो one upon F A equal to three by two minus one, one upon R one की जगह पर लिख दे रहे हैं फिफ्टीन, माइनस are to के जगह पर माइनस थर्टी, तो one by F A equal to three minus two by two, और यह वन बाई फिफ्टीन और plus one by thirty, one by F A equal to one by two, और इसका जो एलसीएम होगा वह थर्टी हो जाएगा, या two plus one, one by two into three by thirty, तीन से काट देंगे टेन, तो one by F A equal to one by twenty, तो यह हो गया वायु में फोकस दूरी ट्वेंटी सेंटीमीटर। ये पूछा नहीं है, पूछा क्या है कि लिक्विड में एक दशमलव तीन अपवर्तनांक के द्रव में डुबो देंगे तो इसकी फोकस दूरी कितनी होगी, लेकिन हमें एफ ए बराबर यानी वायु में फोकस दूरी आ गई बीस सेंटीमीटर। इसको कर दे रहे हैं समीकरण नंबर एक। अब लिखते हैं नंबर दो, एक दशमलव तीन अपवर्तनांक वाले द्रव में लेंस की फोकस दूरी।
अब ऐसे अगर लिक्विड होगा, ऐसे लिक्विड, तो इसमें लेंस को डालेंगे तो लेंस की वक्रता त्रिज्या नहीं बदलेगी, वक्रता त्रिज्या तो वही रहेगी, केवल क्या बदलेगा, अपवर्तनांक। तो लिखेंगे फोकस दूरी one by F L is equal to, पहले एयर था, वायु में फोकस दूरी, तो लेंस ऐसे है, दोनों ओर वायु है, तो प्रकाश की किरण एयर से कहाँ जा रही थी, कांच में, ग्लास में। तो हमने, हम लोग लिखते हैं ए एन जी, इसको लिखते हैं ए एन जी। तो यहाँ पर लिक्विड से जाएगी, यानी लिक्विड का मतलब द्रव से कांच में जाएगी, प्रकाश बाहर से आया और लिक्विड में गया, लिक्विड से लेंस में गया। तब यहाँ लिखेंगे एल एन जी, तो एन के जगह पर होगा L N G minus one, one upon R one minus one upon R two. और एल एन जी बराबर होता है, आपको बताया गया है ए एन जी बटे ए एन एल, रख देंगे यहाँ पर, तो one by F L equal to A N G by A N L minus one, one upon R one minus one upon R two. तो यहाँ से देखिए one by F L is equal to A N G के जगह पर क्या लिखेंगे, थ्री बाई टू, या थ्री बाई टू न लिख करके वन पॉइंट फाइव कर देंगे, वन पॉइंट फाइव, ए एन एल की वैल्यू दिया है one point three minus one, और यहाँ वैल्यू पुट कर दीजिए, आर वन के जगह पर दिया हुआ है फिफ्टीन, और यहाँ पर लिख दे रहे हैं वन बाई माइनस थर्टी। तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा one by F L equal to one point five minus one point three by one point three, और यह हो जाएगा one by fifteen plus one by thirty, यह point two by one point three, और इसका एलसीएम हो जाएगा थर्टी, और यहाँ पर two plus one equal to two by thirteen, point से पॉइंट हटा दे रहे हैं, और यह हो गया थ्री बाई थर्टी, काट देंगे तो कितना हो गया ये टेन, और दो से काट देंगे तो पाँच, यानी एक बटे तेरह पचे पैंसठ। तो यहाँ पर आ गया F L equal to sixty five centimetre, यानी उस लिक्विड में लेंस की फोकस दूरी सिक्सटी फाइव सेंटीमीटर होगा। अब पूछ रहा है बताइए ऐसे द्रव में डुबोया जाए जिसका अपवर्तनांक वन पॉइंट सिक्स हो, तब इसकी फोकस दूरी क्या होगी। सेम एक दशमलव छः अपवर्तनांक वाले द्रव में लेंस की फोकस दूरी one by F L equal to L N G minus one, one upon R one minus one upon R two. यह A N G upon A N L minus one और यहाँ पर one upon R one minus one upon R two, यानी one point five by one point three minus one, one by fifteen minus one by third minus thirty. यह वन, वन पॉइंट सिक्स है, one point six, one point six, one point five minus one point six by one point six और यह हो जाएगा एलसीएम इसका थर्टी टू प्लस वन। यह minus point one by one point six into three by thirty काट दिया, हो गया टेन। यह हो गया one by sixteen into one by ten, is my negative के साथ रहेगा ये, minus one by one six zero. तो यह आ गया F L equal to minus one six zero centimetre. वो लेंस जब फोकस दूरी हमने एयर में निकाला था, air F A equal to आया था 20 सेंटीमीटर, इसका मतलब पॉजिटिव आया था, इसका मतलब ये कौन सा लेंस था, उत्तल लेंस था। और उत्तल लेंस को जब 1.3 के अपवर्तनांक के द्रव में डाला तब उसकी फोकस दूरी आई 65 सेंटीमीटर, उत्तल लेंस था, उत्तल लेंस। और जब उसी उत्तल लेंस को 1.6 अपवर्तनांक वाले द्रव में डाला तब उसकी फोकस दूरी माइनस एक सौ साठ सेंटीमीटर, यानी लेंस की प्रकृति क्या हो गई, बदल गई। अब वो कैसा बिहेव कर रहा है, माइनस आ गया तो अवतल लेंस। तो आपको बताया गया है कि जब ये लेंस है, लेंस का अपवर्तनांक है 1.5, तो लेंस के अपवर्तनांक से कम अपवर्तनांक वाले द्रव में डालते हैं तो लेंस की फोकस दूरी निश्चित रूप से बढ़ती है, 20 से पैंसठ हो गई, लेकिन लेंस की प्रकृति पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। लेकिन लेंस को अपवर्तनांक से अधिक अपवर्तनांक वाले द्रव में जब डाल देते हैं तो लेंस की फोकस दूरी भी बढ़ जाती है और प्रकृति भी क्या होती है, बदल जाती है। तो यहाँ पर लेंस की प्रकृति क्या होगी, बदल जाएगी। अगला क्वेश्चन है, एक लेंस की वायु में फोकस दूरी दशमलव चार मीटर कहिए या चाहे चालीस सेंटीमीटर है और लेंस के पदार्थ का अपवर्तनांक यानी लेंस कांच का बना होता है, लेंस का अपवर्तनांक 1.5 है। लेंस को एक लिक्विड में डाला गया है द्रव में, तो द्रव में फोकस दूरी 1.2 मीटर यानी 120 सेंटीमीटर है, तो बताइए उस द्रव का अपवर्तनांक कितना होगा, ए एन एल की वैल्यू कितनी होगी। तो ए एन एल की वैल्यू निकालने के लिए देखिए कैसे करेंगे, लिखेंगे द्रव में लेंस की फोकस दूरी, द्रव में लेंस की फोकस दूरी। तो लेंस, द्रव में लेंस की फोकस दूरी one by F L is equal to क्या होगा, L N G minus one, one upon R one minus one upon R two. मान लेंगे लेंस के दोनों वक्रता दोनों वक्रता त्रिज्याएं आर वन और are to है, लिख लेंगे ऐसे, माना लेंस की वक्रता त्रिज्याएं आर वन व are to हैं, इसे मान लेंगे। तो ये हो गया हमारा, और इसी को लिख लेंगे वन बाई एफ एल लिखा हुआ है 120, तो यहाँ लिखेंगे 120, और एल एन जी बराबर होता है A N G by A N L minus one, और यहाँ one upon R one minus one upon R two, समीकरण नंबर एक। द्रव में लेंस की फोकस दूरी है। अब लिखते हैं वायु में लेंस की फोकस दूरी, वायु में लेंस की फोकस दूरी one upon F A equal to A N G minus one, one upon R one minus one upon R two, समीकरण नंबर दो। समीकरण एक में समीकरण दो से भाग देने पर, समीकरण एक में समीकरण दो से भाग देने पर, जब भाग देंगे तो इधर होगा one by twenty, one twenty into यह हो जाएगा F A by one is equal to, यह होगा A N G by A N L minus one और नीचे A N G minus one into और भी तो होगा यहाँ one upon R one minus one upon R two, one upon R one minus one upon R two, यह कैंसिल हो जाएगा। सबकी वैल्यू को पुट किया जाए, one by twenty, one twenty, F A, F A की वैल्यू है फोर्टी, तो forty by one is equal to A N G के जगह पर दिया है one point five, one point five by A N L, A N L minus one upon one point five minus one. यह जीरो से जीरो कैंसिल, चार तिहाई बारह, यानी one by three is equal to ऊपर one point five by A N L minus one और नीचे बचेगा पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव कहाँ जाएगा ऊपर, point five by three is equal to one point five by A N L minus one. इसको लिख सकते हैं फाइव बाई थर्टी, माइनस वन को इधर लाएंगे तो plus one is equal to one point five by A N L. इस यह इम्प्लाइज that या ये हो जाएगा एक बटे छः, एक बटे one by six plus one is equal to one point five by A N L. तो इसकी वैल्यू हो जाएगी, यहाँ पे लिख दे रहे हैं one by six plus one यानी seven by six is equal to one point five by A N L. हमें ए एन एल निकालना है तो A N L is equal to इसका मल्टीप्लाई इधर seven point one point five, one point five into six by seven, तो यह हो जाएगा fifteen into six by seven zero. अब इसको अगर काट दें, किससे, इसको काट दे रहे हैं दो से, तो ये कितना हो जाएगा नीचे पैंतीस और ये हो जाएगा तीन, पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच तिहाई पंद्रह, नौ बटे सात, यानी उस लिक्विड का अपवर्तनांक आंसर होगा नाइन बाई सेवन। अपवर्तनांक का कोई मात्रक नहीं होता है, नाइन बाई सेवन आंसर आ जाएगा। स्थापन विधि से उत्तल लेंस की फोकस दूरी पे numerical है। कह रहा है कि पर्दे से एक लेंस है और लेंस से पर, वस्तु से, सॉरी ये वस्तु है और वस्तु से पर्दे के बीच की दूरी, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं ए, एक मीटर है। एक मीटर का मतलब हो गया सौ सेंटीमीटर। और इसके बीच में लेंस की दो ऐसी स्थितियां होती हैं जिनके बीच की दूरी चालीस सेंटीमीटर है और दोनों स्थितियों में प्रतिबिंब चार सेंटीमीटर और नौ सेंटीमीटर लंबा बनता है। तो बताइए वस्तु की लंबाई कितनी होगी और लेंस की फोकस दूरी कितनी होगी। तो लेंस की फोकस दूरी का फार्मूला आपको बताया गया है एफ बराबर A square minus D square by four A. ये क्या है, वस्तु से पर्दे के बीच की दूरी या दो पिनों के बीच की दूरी, और डी क्या है, लेंस के दो स्थितियों के बीच की दूरी। तो ए के जगह पर लिखेंगे हंड्रेड, तो यह हो गया हंड्रेड का स्क्वायर माइनस फोर्टी का square by four into hundred. यह हो जाएगा हंड्रेड प्लस फोर्टी और hundred minus forty upon four into hundred. इसको सॉल्व करेंगे तो one forty into sixty by फोर इंटू हंड्रेड, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, और दो से काटेंगे तो दो, और ये क्या हो जाएगा सेवन, पुनः दो से काट देंगे तो थ्री, और सात तरीके इक्कीस सेंटीमीटर। उस लेंस की फोकस दूरी होगी इक्कीस सेंटीमीटर। अब कह रहा है बताइए वस्तु की लंबाई कितनी होगी, तो वस्तु की लंबाई का फार्मूला ओ बराबर अंडर रूट होता है I one into I two. तो यह अंडर रूट I one की वैल्यू है फोर, आई इंटू नाइन, यह हो जाएगा थर्टी सिक्स, और इसका रूट निकालेंगे सिक्स सेंटीमीटर। यह हो जाएगी वस्तु की लंबाई और ये हो जाएगी उसकी फोकस दूरी ट्वेंटी वन सेंटीमीटर। वस्तु है, वस्तु से पर्दे के बीच की दूरी जो होती है ये, ये बराबर दिया है साठ सेंटीमीटर, और कह रहा है कि इसके बीच में लेंस दो की दो स्थितियां ऐसी होती हैं, इस लेंस की दो स्थितियां ऐसी होती हैं जिससे पर्दे पर वास्तविक और उल्टा प्रतिबिंब बनता है, जिसकी लंबाई 9 सेंटीमीटर और 4 सेंटीमीटर है। तो बताइए वस्तु की लंबाई कितनी होगी और उस लेंस की फोकस दूरी कितनी होगी। तो वस्तु की लंबाई तो निकल जाएगी क्योंकि ओ बराबर होता है under root I one I two, तो O equal to under root nine into four यानी अंडर रूट थर्टी सिक्स, तो ओ इक्वल टू आ गया सिक्स सेंटीमीटर। ये तो क्लियर है। अब क्या कह रहा है बताइए इसकी फोकस दूरी कितनी होगी। तो फोकस दूरी निकालने का तरीका देखिए क्या होगा। ए बराबर दिया है साठ सेंटीमीटर, तो प्रथम स्थिति में जो होता है इसे कहते हैं यू, ऐसे समझिए ये प्रथम स्थिति है, ये पर्दा है, ये वस्तु है, तो इसको बोलते हैं यू, इसे बोलते हैं भी। यू और भी दोनों को जोड़ते हैं तो क्या बोलते हैं ए। तो दिया हुआ है ए बराबर u plus V equal to साठ सेंटीमीटर। लेंस की प्रथम स्थिति में आवर्धन क्षमता, याद करिए आवर्धन क्षमता यम वन बराबर होता है, यम बराबर आई बाई यानी आई वन बाई ओ अब बराबर होता है भी बाई यू. तो I one की वैल्यू कितनी है नाइन, तो लिखेंगे नाइन बाई और ओ की वैल्यू कितनी है six is equal to V by U. तो ये तीन से काट देंगे तो थ्री बाई टू, तो यहाँ से क्या हो जाएगा you equal to, यहाँ से आ जाएगा U equal to two V by three.
U equal to two V by three. अब ये जो देख रहे हैं हम u प्लस we बराबर सिक्सटी, इसमें u के जगह पर लिख देंगे टू वी बाई थ्री, तो लिखेंगे यहाँ पर two v by three plus v is equal to sixty. अब इसको जोड़ेंगे तो two v plus three v और थ्री भी अच्छा बाई थ्री कर दे रहे हैं, इक्वल टू सिक्सटी। तो ये आ गया five v is equal to sixty into three, तो यहाँ से v equal to sixty into three by five, काट देंगे ट्वेल्व, तो v equal to thirty six centimetre. देखिए v equal to आ गया थर्टी सिक्स सेंटीमीटर, तो क्या u नहीं निकल जाएगा? U equal to two by three into v के जगह पर थर्टी सिक्स, तीन से काट देंगे बारह, यानी ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर। U और v निकल गया तो क्या लेंस की फोकस दूरी नहीं निकल जाएगी? निकल जाएगी। लेंस के फार्मूला से u का मान क्या होगा? निगेटिव, उल्ट वास्तविक और उल्टा प्रतिबिंब बन रहा है तो भी क्या होगा? पॉजिटिव। तो लिखेंगे लेंस की, लेंस के सूत्र से, तो लेंस का सूत्र लगाएंगे one by F equal to one by V minus one by U. तो u equal to इसमें रखेंगे माइनस निगेटिव ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर और भी पॉजिटिव होगा क्योंकि वास्तविक और उल्टा प्रतिबिंब बन रहा है, तो थर्टी सिक्स सेंटीमीटर। अब इस फार्मूला में रख करके एफ की वैल्यू निकाल लेते हैं। One by F equal to one by V के जगह पर thirty six minus one by U के जगह पर माइनस ट्वेंटी फोर। इसका एलसीएम पहले नहीं, one by thirty six one by twenty four, तो one by F equal to multiply कर दे रहे हैं इधर का इधर दे रहे हैं twenty four plus thirty six, नीचे thirty six into twenty four, तो F equal equal to thirty six into twenty four, अब आई जोड़ दें तो ये होगा सिक्सटी, तो ये बारह पच्चीस साठ, बारह दूनी चौबीस, पाँच से काट दें पाँच सत्ते पैंतीस, एक पाँच दूनी दस, यह हो जाएगा फोकस दूरी फोर यानी फोर्टीन पॉइंट फोर सेंटीमीटर, दो दूनी चार, सात दूनी चौदह, फोकस दूरी आ गया फोर्टीन पॉइंट फोर सेंटीमीटर।